गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे मनोविज्ञान के आधार पर ज्ञान प्राप्त करने के आधुनिक साधन। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे ज्ञानेंद्रिय जन्य अनुभव। ज्ञान प्राप्त करने में ज्ञानेंद्रियों को साधन मानने का सिद्धांत लॉक ने प्रस्तुत किया था, लेकिन भारतीय दार्शनिक चार्वाक ने बहुत पहले स्पष्ट कर दिया था कि जिस यथार्थ को मनुष्य स्वयं अपनी ज्ञानेंद्रियों से अनुभव करता है, वही सत्य है। तर्क और अनुमान पर निर्भर नहीं रहा जा सकता, क्योंकि वे स्वयं सिद्ध अथवा दूसरों के बताए अनुभवों पर आधारित है। दूसरों द्वारा प्राप्त अनुभव पूर्णतया सत्य हो, ये संभव नहीं है। और दूसरा विचार जो ज्ञानेंद्रिय जन्म जन्य ज्ञान से संबंध रखता है, वह यह कि मानव जन्म लेते समय अज्ञानी होता है और उसका मन कोरा कागज के समान है, जिस पर कुछ भी नहीं लिखा होता। लेकिन बालक ज्यों ही जन्म लेता है और बाह्य संसार से संबंध ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जुड़ जाता है। माँ के दूध का स्वाद जीभ से, प्रकाश का आंखों से, ताप शीत का स्पर्श से और गंध का नाक से अनुभव करने लगता है। बस प्रभावों को ज्ञानेंद्रियों की सहायता से मानव मस्तिष्क तक पहुंचने में सहायता मिलती है और कोरे मन पर प्रभाव अंकित होते हैं और यही ज्ञान का आरंभ है। शरीर मनोविज्ञान द्वारा भी ये स्पष्ट हो चुका है कि ज्ञानेंद्रियां बाह्य प्रभावों को ग्रहण करती है। ये प्रभाव स्नायु तंत्र में विद्युत प्रवाह के रूप में बदल जाते हैं और मस्तिष्क के विभिन्न भागों में पहुंचकर अनुभव के रूप में मनुष्य जानने लगता है। तो ज्ञानेंद्रिय जन्य अनुभव का शिक्षा पर प्रभाव। शिक्षा में स्व अनुभव एनसीएफ 2005 व पूर्व के आयोगों के द्वारा आधुनिकता के कारण की गई अनुशंसा के कारण आज विद्यालयों में इस बात पर विशेष बल दिया जा रहा है कि बालक स्वयं अपने अनुभव द्वारा सीखे। विज्ञान संकाय के रसायन विज्ञान व भौतिक विज्ञान के विद्यार्थी पूर्व ज्ञान तथ्यों को, जो कि कक्षा कक्ष शिक्षण में प्राप्त करता है, प्रयोगशालाओं में स्वयं प्रयोग करके उसकी सत्यता की जांच प्रत्यक्ष अनुभवों द्वारा करते हैं। छोटे बालकों को प्रकृति, कारखानों, भौतिक व सामाजिक प्रक्रियाओं, भूगोल के विषय, राजनीतिक विज्ञान व प्रजातांत्रिक पद्धतियों का अनुभव विद्यालय के भीतर के साथ साथ भ्रमण, अवलोकन के माध्यम से प्रत्यक्ष कार्य प्रणाली का दिग्दर्शन की सहायता से स्व अनुभव कराया जाता है। अनुभव में जितनी अधिक ताजगी होगी उतना ही शिक्षा को मजबूती प्राप्त होगी।
वर्तमान और शिक्षा। शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य बालकों को भविष्य के लिए तैयार करना माना गया है। इस प्रत्यक्ष अनुभव की दृष्टि से युक्तियुक्त नहीं माना जा सकता, क्योंकि भूतकाल में मानव जाति ने जो अनुभव प्राप्त किए हैं तो उसी प्रकार वर्तमान में अनुभव नहीं किए जा सकते, क्योंकि आधुनिकीकरण परिवर्तनशीलता का ही तो नाम है। तो उस समय जो ज्ञान था आज परिवर्तित हो गया, तो क्या वो विद्यालय ज्ञान आज काम आ सकता है? तथ्यों के वर्तमान की उपेक्षा शिक्षा में कितनी अनुचित है, इसे वर्तमान के समर्थकों ने सिद्ध भी किया है। आधुनिक विचारों के कारण बालकों के विद्यालय जीवन को सुखद और वर्तमान आवश्यकताओं के अनुरूप बनाने पर प्रतिवादी शिक्षक बल देते आ रहे हैं। इसलिए इंग्लैंड में कठोर और नियंत्रण प्रधान पब्लिक स्कूलों का इंग्लैंड में जबरदस्त विरोध उठ खड़ा हुआ। आधुनिक स्कूलों में नए विषयों का समावेश इसी विचार का प्रतिफल है। वर्तमान की महत्वता को स्पष्ट करते हुए लॉन्ग फेलो कवि ने अपनी कविता में कहा है कि भविष्य पर चाहे वे कितना ही सुखद हो, विश्वास ना करो, वे मुर्दों के साथ जमीन में दफन कर दो। साहस और भगवान पर विश्वास करते हुए वर्तमान में ही कार्य करो, क्योंकि वर्तमान एक जीवित तत्व है। अब है ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण। ज्ञान का आरंभ ज्ञानेंद्रियों के अनुभव से होता है, इसलिए यह आवश्यक है कि ज्ञानेंद्रियों को प्रशिक्षण दिया जाए। इसीलिए शैशवावस्था व बाल्यावस्था में शिक्षा का आयोजन इस प्रकार किया जाना चाहिए कि बालकों को अपनी ज्ञानेंद्रियों की समुचित प्रयोग के अवसर मिले। इस आधुनिक विचारधारा के कारण ही मोंटेसरी और किंडरगार्टन शिक्षण पद्धति का विकास हुआ। इस पद्धति पर आधारित विद्यालयों में पाठ्यक्रम बौद्धिक न होकर आँख, कान और त्वचा जैसी ज्ञानेंद्रियों से अधिकाधिक उपयोग को आधार बनाकर तैयार किया गया। ये सब इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि ज्ञानेंद्रियों के सही उपयोग को जानने वाला बालक आगे चलकर सूक्ष्म पर्यवेक्षण ऑब्जर्वेशन में कुशल बन सकता है और वैज्ञानिक विषयों का अध्ययन करके अनुसंधान करेगा।
बहुत से रिसर्च कार्य करने में वो सक्षम हो सकता है। अब है शिक्षा में क्रियाशीलता। शिक्षा में ज्ञानेंद्रियाँ ही नहीं, कर्मेंद्रियाँ भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। हाथ और पैर भी ज्ञानार्जन में सहायक है। इसीलिए कर्म द्वारा ज्ञान प्राप्ति का मार्ग उत्तम बताया गया है, जो काम करके सीखा जा सकता है, वह व्याख्या, कथन या प्रवचन द्वारा नहीं। इसलिए आज के आधुनिक युग में शिक्षा में क्रियाशीलता अथवा करो और सीखो का सिद्धांत मान्य हुआ है। किए बिना ना तो अनुभव पक्का होता है और ना काम में कुशलता आती है। जैसा तुमने तुम्हारे B.Ed पाठ्यक्रम में भी देखा है कि एक तो तुम्हें महाविद्यालय में ज्ञान दिया जाता है, विधि प्रवृत्तियाँ पढ़ाई जाती हैं, नवाचार के माध्यम से तुम्हें शिक्षण कार्य सिखाया जाता है, लेकिन वो सिखाया जाता है तो इसीलिए उस कार्य को तुम करके ज़्यादा अच्छे से सीख सको, इसलिए इंटर्नशिप पर इतने दिन तुम्हें जाना होता है। वो किस चीज़ की देन है? वो क्रियाशीलता का ही परिणाम है कि प्राप्त ज्ञान को आप वहाँ जाकर अप्लाई करते हो, करके उस कार्य को सीखते हो। क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया कि किसी कार्य को किए बिना ना तो अनुभव पक्का होता है और ना काम में कुशलता आती है। गणित, विज्ञान तथा कला विषयों की शिक्षा में क्रियाशीलता का तत्व रहता है। इससे योजना विधि व बुनियादी शिक्षा विधाओं का जन्म हुआ है। इससे शिक्षा प्रभावी होगी। अब है समस्या समाधान। प्रत्येक व्यक्ति का जीवन संघर्षों से भरा हुआ है। संघर्ष समस्याओं के कारण करना पड़ता है और यदि संघर्ष ही नहीं है जीवन में तो फिर शायद वह व्यक्ति कोई कार्य करता ही नहीं है, क्योंकि यदि कोई कार्य किया जाता है तो संघर्ष उसमें अनिवार्यता होता ही होता है। और संघर्ष के दौरान ही हम यथार्थ ज्ञान प्राप्त करते हैं, क्योंकि उन स्थितियों को देखने सुनने का अवसर मिलता है। और इसी के विपरीत वर्तमान में विद्यालयों में कागजी कार्यवाही प्रधान है, पुस्तकें हैं और बौद्धिक खिलवाड़ प्रधान है। इसलिए वर्तमान शिक्षा व्यवस्था बालकों को जीवन में सफलता प्राप्त करने की तैयारी के स्थान पर विफल विफलता की ओर ले जाने वाली हो गई है।
भारतीय शिक्षा व्यवस्था का मुख्य मुद्रा छात्रों को जीवन की समस्याओं का सामना करने में समर्थ बनाने की अपेक्षा छात्रों के समक्ष अनेक समस्याएँ खड़ी कर देती है। जैसा कि मैंने तुम्हें एक दिन पहले भी बताया था कि जो ये शिक्षा है वो रटन ज्ञान प्रदान करती है, जो कि एक बहुत लंबी बेरोजगार की लाइन बना देती है। यदि शुरुआत से ही कार्य को आधुनिक पद्धतियों से करके सिखाया जाए, उन्हें व्यवहारिक ज्ञान प्रदान किया जाए, तो वो किसी न किसी कार्य में सक्षम हो जाता है और बेरोजगार की लाइन में खड़े होने के बजाय वह अपना स्वयं का कार्य कर सकता है। किसी एक कार्य में दक्ष होना या प्रत्येक विषयों का ज्ञान प्राप्त करना अलग-अलग चीज़ें हैं। यदि एक कार्य में दक्ष हो, व्यक्ति दक्ष हो जाता है तो वो अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत बना सकता है और बेसिक ज्ञान प्राप्त करना वो सभी विषयों से प्राप्त कर सकता है। तो आज ये सबसे बड़ी समस्या यही है कि परंपरागत जो शिक्षा प्रदान की जा रही थी वो आधुनिक समय में इतनी उपयोगी नहीं है। प्रत्येक पल परिवर्तन एक सामान्य घटना मात्र है और उस परिवर्तन के अनुसार ही व्यक्ति को चलना होगा, तभी वह आगे जाकर अपना आर्थिक पक्ष मजबूत कर पाएगा। समस्या समाधान द्वारा ठोस प्रभाव प्रत्यक्ष अनुभव पर बल देता है। इसलिए विद्यालयों में आधुनिकता के ये सभी विचारों के कारण इस पक्ष को अधिक महत्व दिया जा रहा है। कौन से? करके सीखने वाले कार्य, व्यवहारिक कार्य, ताकि एक व्यक्ति जब महाविद्यालयों से या डिग्री कॉलेजों से बाहर निकले तो वह ओनली ज्ञान प्राप्त करके नहीं निकले, उस कार्य को सीख कर निकले। अब है ज्ञान प्राप्ति के आधुनिक साधन, तर्क और चिंतन। दार्शनिकों और शिक्षा शास्त्रियों ने पश्चिम तथा भारत में चिंतन और तर्क के संबंध में जो भी सोचा वह बहुत समय तक स्वीकार भी किया गया। और इस संदर्भ में अरस्तु ने जो कुछ कहा वह फैकल्टी मनोविज्ञान के नाम से जाना जाता है। उनका मानना था कि मन के बहुत से विभाग हैं जिनमें चिंतन और तर्क शामिल है। यदि इनके विकास के लिए गणित पढ़ाया जाए तो ये शक्तियाँ मजबूत होगी। और बेकन ने भी इसका समर्थन किया है, यही उनका भी यही मत था। लेकिन बाद में तर्क के दो प्रकार निश्चित किए गए और वो जो दो प्रकार हैं, एक आगमन और दूसरा निगमन। और आज भी तुम इन दोनों ही माध्यमों से मैथ पढ़ते हो, ग्रामर पढ़ते हो। आधुनिक विद्यालयों में और इनका महत्व आजकल दिनों दिन बढ़ता भी जा रहा है।
आगमन में क्या होता है कि कई उदाहरणों से एक सामान्य नियम निकाला जाता है। जैसे बार बार जांचने पर यह अनुभव होता है कि कच्चा आम कैसा होता है, खट्टा। तो शिक्षा में आगमन तर्क का महत्व इतना बड़ा है कि समस्त विज्ञानों को पढ़ाने में इसका उपयोग किया जाता है। और वहीं निगमन, इसमें नियम या सिद्धांत पहले लगा लिया जाता है और इस नियम के प्रयोग या विभिन्न स्थितियों में अनुभव कराए जाते हैं। दर्शन, साहित्य, व्याकरण और इतिहास जैसे विषयों की शिक्षा में ये सिद्धांत प्रयोग में लाया जाता है। कभी-कभी दोनों का संयुक्त रूप से प्रयोग किया जाता है, जैसे डीवी ने समस्या समाधान विधि में किया है। भारतीय दर्शन, जिनमें षड्दर्शन तथा जैन व बौद्ध दर्शन ज्ञान का माध्यम चिंतन और तर्क को ही माना गया है। बुद्धि, चिंतन और तर्क का महत्व भारत में इतना अधिक था कि गुरुकुल शिक्षा प्रणाली में तप और साधना के द्वारा इनके विकास के लिए छात्रों को विशेष रूप से तैयार किया जाता था। इन्हें जिनका ज्ञान कराया जाता था उनका शास्त्रार्थ कराया जाता। तर्कों और उदाहरणों की सहायता से सिद्धांतों का खंडन और मंडन होता था। और आज के आधुनिक युग मनोविज्ञान, शोध व प्रयोग के द्वारा चिंतन और तर्क का ज्ञान प्रक्रिया पर नवीन व महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है। मनोविज्ञान अनुभव को नहीं नकारता। ज्ञानेंद्रियों से प्राप्त अनुभव द्वारा संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, प्रत्यय, विचारों की उत्पत्ति होती है। विचारों से चिंतन और चिंतन से तर्क और तर्क से ज्ञान प्राप्त करता है। ज्ञान प्राप्ति के लिए एकाग्रता और दृढ़ संकल्पना का होना बहुत जरूरी है। इसमें सबसे पहला है शिक्षण विधियाँ। आधुनिकीकरण के कारण वर्तमान विद्यालयों में शिक्षण के लिए बहुत सी वैज्ञानिक विधियाँ हैं, जैसे अवलोकन, परीक्षण, प्रयोग, समस्या समाधान, कथन, व्याख्या, भाषण, अनुकरण आदि विधियों के साथ साथ मनोविज्ञान द्वारा प्रदत्त भूल और प्रयत्न, अनुबंध, अंतर्दृष्टि आदि ज्ञान प्राप्ति के साधन हेतु प्रयुक्त किए जा रहे हैं, जो तुमने B.Ed फर्स्ट ईयर में पढ़े भी हैं, भूल और प्रयत्न के अनुबंध और अंतर्दृष्टि मनोविज्ञान के अंदर। दूसरा अध्यापक। शैशवावस्था में बालक को ज्ञान प्रदान करने का कार्य माँ के द्वारा किया जाता है, इसलिए माँ को क्या कहा गया है? प्रथम गुरु। दूसरा शिक्षक का स्थान है। पूर्व काल में गुरुकुलों और मठों में शिक्षक मौखिक रूप से ज्ञान छात्रों को प्रदान करते थे।
और शास्त्रार्थ द्वारा ज्ञान देने की प्रथा थी। बालक स्व अध्याय द्वारा भी ज्ञान प्राप्त करता था, लेकिन शिक्षा के निर्देशन से ज्ञान अधिक प्रभावी व स्थायी होता था। और वर्तमान में भी शिक्षक ज्ञान प्रदान करने का एक प्रमुख माध्यम है। यद्यपि वर्तमान में दूरस्थ शिक्षा व पत्राचार शिक्षा द्वारा भी ज्ञान दिया जा रहा है, लेकिन इसमें भी संपर्क शिविरों के माध्यम से शिक्षक द्वारा ज्ञान प्रदान कराया जाता है। इसके अतिरिक्त विभिन्न आधुनिक यंत्रों जैसे इंटरनेट है, मोबाइल है आदि का प्रचलन भी विद्यालयों में काफ़ी बढ़ता जा रहा है, जिससे शिक्षक की भूमिका में परिवर्तन होता जा रहा है। तीसरा समालोचना। जर्मन दार्शनिक कांट के मतानुसार ना तो ज्ञानेंद्रियाँ और ना बुद्धि ही शुद्ध रूप से ज्ञान प्रदान करने के साधन है, अपितु ज्ञान समीक्षा या समालोचना द्वारा प्राप्त होता है। जैसे नाव को नदी में चलते देख उसके विभिन्न उपयोगों का प्रत्यय पुनर्गठित होगा। समालोचना में शिक्षक प्रत्येक शिक्षण विधि का मूल्यांकन करके समय अनुकूल अथवा स्थिति के आधार पर कोई भी विधि अपनाकर अपने शिक्षण को प्रभावशाली बना सकता है। जब शिक्षक के सामने जो विषय वस्तु होती है, वह उसी के को आधार मानकर शिक्षण विधि का चुनाव करता है और उसी के आधार पर शिक्षण को प्रभावशाली बनाता है। धर्म, इतिहास और साहित्य का ज्ञान बिना समालोचना का सहारा लिए छात्रों के लिए लाभदायक नहीं हो सकता। इसलिए शिक्षण विधियाँ, अध्यापक और समालोचना साधनों के अतिरिक्त वर्तमान समय में यांत्रिक साधन भी ज्ञान प्रदान करने के प्रमुख साधन बनते जा रहे हैं। वर्तमान में चित्रपट और दूरदर्शन ने ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया को सुगम और सरल बना दिया है। भौतिक जगत की संपूर्ण जानकारी इनके माध्यम से दी जा सकती है और इनकी सहायता से स्थिर और गतिमान वस्तुओं को दिखाया जा सकता है। विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाओं को अच्छी तरह समझाया जा सकता है। इनके द्वारा प्राप्त जानकारी पर विद्यालयों में गोष्ठियाँ, व्याख्यान, वाद विवाद आयोजित करके चिंतन और तर्क शक्तियों का निरंतर विकास किया जा सकता है, क्योंकि बिना तर्क और चिंतन के कोई भी व्याख्यान या वाद विवाद सफल नहीं हो सकता।
वर्तमान में ज्ञान प्राप्ति के साधनों में बदलाव आया है, जिनमें पाठ्य पुस्तकों के साथ साथ शैक्षिक तकनीकी जिसके अंतर्गत जैसे video film, projector, internet, website, computer, शैक्षिक CD, e classroom, e library, e lab, e learning, Doordarshan, चलचित्र, धारावाहिक, कार्टून आदि विद्यालयों में ज्ञान प्राप्ति के साधन हैं, जिनके माध्यम से एक शिक्षक बच्चे को हर उस प्रत्येक चीज़ से परिचित भी करवा सकता है जो बच्चों ने ना देखी है और ना ही उन्हें वो पहचानते हैं। तो इन सब के माध्यम से शिक्षण आधुनिक होने के साथ साथ सरल और सुलभ भी हो पाया है। उम्मीद है मनोविज्ञान के आधार पर ज्ञान प्राप्त करने के आधुनिक साधन आपको समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।